श्री गणेशाय नमः। प्रिय बंधुओं, जो स्त्री किसी भी प्रकार से अपने पति को वचनों में फंसाकर और उनसे गलत काम करवाती हैं, वे सब स्त्रियाँ घोर नरक में जाती हैं। और जब नरक से उनका छुटकारा होता है, तब इस पृथ्वी मंडल के ऊपर आकर उनको बारह जन्मों तक शूकरी की योनि में जाना पड़ता है। जब यह समय अवधि समाप्त हो जाती है तो फिर भी उनका जन्म नीच योनि में ही होता है। तो स्त्रियों से उनके पति दुखित होते हैं, वह सत्तर युगों तक नरक में वास करती हैं और उसके बाद उनका इस भूमंडल के ऊपर जब जन्म होता है तो सात जन्मों तक उन्हें छचूंदर, ये चूहे से मिलती जुलती एक प्रजाति होती है तो छचूंदर की योनि में उन्हें जाना पड़ता है। इसके बाद कौए की योनि में जाते हैं और कौए की योनि के दुख भोगने के बाद वे सब सियारनी की योनि में और इसके बाद में उन्हें गोह की योनि में जाना पड़ता है। तो ये सब कष्टप्रद नाना प्रकार की योनि भोगने के पश्चात फिर उन्हें गाय की योनि मिलती है और गाय की योनि के बाद में फिर उन्हें मनुष्य की योनि प्राप्त होती है। सभी माताओं और बहनों से हमारा हाथ जोड़कर अनुरोध है, निवेदन है, प्रार्थना है कि पति ही उनके जीवन के सच्चे साथी हैं। इसीलिए अपने पति में पूर्ण विश्वास कर उनकी आज्ञा का पालन करें। इसी से आपको चारों पुरुषार्थ, अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी, ऐसा शास्त्रों का वचन है। आज के लिए बस इतना ही। शेष फिर कभी हम नए विषय के साथ में आपकी सेवा में प्रस्तुत होंगे। आज्ञा दीजिए, धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।